नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम डिस्कस करेंगे ओल्ड NCERT की सातवीं कक्षा के geography के बारे में। तो geography इस किताब से आपको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, चाहे वो इंटरव्यू में हो या फिर आपके किसी भी एग्ज़ाम में हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जो फर्स्ट चैप्टर है इसका, उसके बारे में बात करेंगे, जो कि एटमॉस्फेयर के बारे में। तो एटमॉस्फेयर होता क्या है और एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन कैसे होती है और इसकी कौन कौन सी लेयर्स होती हैं। तो एटमॉस्फेयर बेसिकली एक ऐसा एयर का एनवेल्प होता है जो अर्थ के चारों ओर फैला हुआ होता है, उसको हम बेसिकली बोलते हैं एटमॉस्फेयर। अब एटमॉस्फेयर जो हेल्ड होता है, जो पूरा अर्थ उसको अपने आसपास रखती है, तो वो सिर्फ अर्थ की ग्रेविटी की वजह से ही उसको बांध करके रखती है, ठीक है। और एटमॉस्फेयर में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो बेसिकली जो एयर बनाते हैं। अब जो हमारा एयर है वो सिर्फ एक मिक्सचर होता है बहुत सारी गैसेस का, जो कि अलग अलग प्रोपोर्शंस में हमारे एटमॉस्फेयर में पाई जाती हैं, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी गैसेज हैं, जैसे कुछ गैसेज ऐसी हैं जो हमें बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ह्यूमंस को और एनिमल्स को बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन, ठीक है। तो ऑक्सीजन हम ब्रीथ करते हैं, ठीक है, तो ऑक्सीजन हमें ज़रूरी है। तो वैसे ही प्लांट्स के लिए कार्बन डाइऑक्साइड ज़रूरी होती है, क्योंकि इसके लिए ज़रूरी होती है क्योंकि प्लांट्स कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से अपना फूड तैयार करते हैं, फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस होता है, ठीक है। तो ऐसे डस्ट पार्टिकल्स भी एयर में होते हैं, इसके साथ में वाटर वेपर्स होते हैं, नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारे एटमॉस्फेयर में पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये सब मिला करके पूरा बनता है एयर, ठीक है। तो अब देखते हैं कि लेयर्स कितनी एटमॉस्फेयर में होती हैं। तो लेयर्स हमारी एक ट्रोपोस्फेयर होती है, स्ट्रेटोस्फेयर होती है, मीजोस्फेयर होती है और थर्मोस्फेयर होती है, ठीक है। उसके बाद आती है एक्सोस्फेयर। तो आपको ये जो पूरा लेयर्स का है इसको पूरा एक सिस्टमैटिक वे में याद रखना है। तो इसके लिए आप ऐसे याद रख सकते हैं, ट्रोपोस्फेयर यानी T S M T E, ठीक है। तानिया शर्मा मेरी थी, ठीक है, एक्चुअली पड़ोसन थी, ठीक है। तो ई फॉर एक्सोस्फेयर, तो यहाँ से हम इसको याद रख सकते हैं। दूसरा ऐसा है कि इसकी हमें कुछ प्रॉपर्टीज़ भी याद रखनी है, तो चलिए प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं ट्रोपोस्फेयर। तो ये जो है, जो आपकी अर्थ सरफेस से जैसे जैसे हम ऊपर को जाएंगे तो सबसे पहली जो लेयर बनती है वो बनती है ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। अब इक्वेटर पे अगर हम इसकी हाइट देखें तो ये कहाँ तक है, तो ये टोटल 15 किलोमीटर की जो एवरेज है यहाँ तक हमें ये मिलती है। लेकिन जैसे जैसे हम पोल्स की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, तो पोल्स पे जाते जाते इसकी जो हाइट है ये धीरे धीरे डिक्रीज़ कर जाती है, जो कि आपको 10 किलोमीटर्स के आसपास तक वहाँ पे ईजिली ये मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर के बीच में जहाँ भी इनकी बाउंड्री होती है तो उसको बोलते हैं ट्रोपोपॉज, ठीक है, तो उसको ट्रोपोपॉज के नाम से जाना जाता है। बाकी ट्रोपोस्फेयर में जितनी भी वेदर रिलेटेड एक्टिविटी हमारे एटमॉस्फेयर में होती है वो सिर्फ ट्रोपोस्फेयर में ही पाई जाती है। ये पूरा फिनोमिना ट्रोपोस्फेयर में ही होता है, ठीक है। क्लाउड्स फॉर्मेशन का, प्रेसिपिटेशन का, तो ये सब इसी में होता है, ठीक है। बाकी जब हम स्ट्रेटोस्फेयर की तरफ जाते हैं तो जब ट्रोपोस्फेयर क्रॉस करके स्ट्रेटोस्फेयर की तरफ जाएंगे तो ट्रोपोपॉज आएगा, तो जब उसको क्रॉस करके ऊपर जाते हैं तो धीरे धीरे हमें यहाँ पर ओजोन लेयर मिलती है जो कि स्ट्रेटोस्फेयर में होती है, ठीक है। ओजोन लेयर के बारे में तो आप जानते ही होंगे कि वो जो अर्थ से जो सनरेज आती हैं, ठीक है, जो हमारी अर्थ पे पहुंचती हैं तो उसको वो फिल्टर कर देती है। तो फिल्टर करके अर्थ पे जो सूरज की रोशनी आती है तो वो हमारे लिए कम हानिकारक होती है, ठीक है। तो वो है ओजोन लेयर हमारी स्ट्रेटोस्फेयर में। उसके बाद आती है मीजोस्फेयर, ठीक है। तो मीजोस्फेयर में टेम्परेचर भी आपका धीरे धीरे जैसे जैसे ऊपर जाएंगे, ठीक है, तो धीरे धीरे वो भी इंक्रीज़ होता जाएगा। थर्मोस्फेयर में भी वैसे ही इंक्रीज़ करता है। इसके साथ में यहाँ पर एक आइनोस्फेयर भी पाई जाती है। आइनोस्फेयर, आइनोस्फेयर यहाँ पे छोटे छोटे ऐसे आयन्स हैं जहाँ से जब भी रेडियो सिग्नल्स जब हम ऊपर स्पेस में भेजते हैं, टीवी सिग्नल्स वगैरह, उससे वो डिफ्लेक्ट होकर के डायरेक्ट फिर वापस अर्थ के सरफेस पे आ जाते हैं, ठीक है, जो कि ये हमारा हेल्प करती हैं, ठीक है, सिग्नल्स को ट्रांसमिट करने के लिए। फिर आती है एक्सोस्फेयर। एक्सोस्फेयर आपकी फाइनली एक जो लास्ट हमारी लेयर आ जाती है एटमॉस्फेयर में, जो कि 700 से लेकर के आपकी 10,000 किलोमीटर के बाद तक है, ठीक है। सो नेक्स्ट आता है solar radiation. Solar radiation basically ये होती है कि आपके सूरज अब आपको चारों तरफ से एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो जो इससे चारों तरफ आपकी रेज निकल रही हैं, ठीक है, तो उसको हमने बोल दिया सोलर रेडिएशन। अब इसी के साथ में एक और शब्द आता है जिसको बोलते हैं इंसोलेशन। इंसोलेशन का मतलब यह है कि ये जब सोलर रेडिएशन आपकी अर्थ के सरफेस पे पड़ती है, ठीक है, यानी अर्थ पे जितनी एनर्जी हमें मिली सूरज से उसको बोल दिया हमने इंसोलेशन। तो इंसोलेशन का मतलब होता है solar radiation received by the earth, ठीक है, is called insolation. So incoming solar radiation basically. अब देखिए ये सूरज है, ठीक है, ये अपने इसके चारों तरफ क्या है, ये अपना प्रकाश यानी अपनी जो सनरेज है वो दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जब ये अर्थ के ऊपर ये आपकी रोशनी सूरज की पड़ रही है तो धीरे धीरे क्या होगा, अब ये इसको आप एटमॉस्फेयर मान सकते हैं, ठीक है, ये है आपका एटमॉस्फेयर। तो एटमॉस्फेयर डायरेक्टली हीटअप नहीं होता सूरज की रोशनी से, ये हीटअप तब होता है जब सूरज की रोशनी सरफेस पे पड़ती है और वो यहाँ से डिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है, इस तरह से वो डिफ्लेक्ट होती है। तो यहाँ पर जा करके जब ये रोशनी ऊपर की तरफ को जाएगी तो ये यहाँ का हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो क्या हो जाएगा, हीटअप। सबसे ज़्यादा जो हीटिंग इफेक्ट हमें अगर देखने को मिलता है वो सरफेस के ऊपर मिलता है, ठीक है, यहाँ पर। फिर धीरे धीरे जैसे जैसे हम ऊपर को चलते जाते हैं तो वैसे वैसे हमारा जो टेम्परेचर है वो अर्थ का डिक्रीज़ करता जाता है, ठीक है। जो अर्थ है, जो हमारी एयर है वो भी धीरे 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 यहाँ पर क्या होगी, धीरे धीरे कम डेंस होती जाती है, ठीक है, यानी हल्की होती जाती है, ऊपर को उठती जाती है, तो एक लो प्रेशर यहाँ पर हमारा बन जाता है, ठीक है। तो इसी के साथ में हम इसको आगे बढ़ाते हैं तो बोलते हैं the degree of hotness और the coldness of the air is known as temperature, ठीक है, तो उसको टेम्परेचर बोला जाता है, ठीक है। कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो सोलर रेडिएशंस को इफेक्ट करते हैं, जैसे अगर हम देखें उसका जो इन्फ्लुएंस है वो कैसे पड़ता है, तो पूरी जो अर्थ है उस पर हमें एक समान हीट एनर्जी कहीं भी नहीं मिलती, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये इक्वेटर है यानी जीरो डिग्री, ठीक है, तो इसको हम लैटिट्यूड्स बोलते हैं, लैटिट्यूड्स, तो ये लैटिट्यूड्स हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा नॉर्थ पोल है, यहाँ पे हमारा साउथ पोल है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे लैटिट्यूड्स। अब इन लैटिट्यूड्स पे हमें अलग अलग जगह पे अलग अलग एनर्जी मिलेगी, क्योंकि जो सूरज की रोशनी है वो अलग तरह से वो एक एंगल बनाती है सरफेस के ऊपर जब वो पड़ती है, ठीक है। तो ये तो रहा इसका एंगल की बात कि किस तरह से वो एनर्जी पड़ती है, ठीक है। बाकी कई जगह पे जैसे समर्स में, ठीक है, समर्स में जो सूरज की जो रोशनी होती है, सनरेज होती हैं, वो डायरेक्टली सरफेस के, अर्थ के सरफेस के ऊपर पड़ती हैं किसी किसी जगह पर। लेकिन विंटर्स में क्या होता है, विंटर्स में वो थोड़ी थोड़ी एंगल बनाती हैं, यानी स्लेंटेड होती हैं, तिरछी पड़ती हैं, जिस वजह से उसका जो वहाँ का जो सरफेस एरिया है वो ज़्यादा कवर होगा, ठीक है। तो ज़्यादा कवर होगा तो ऑब्वियसली क्या होगा, हीट एनर्जी आपकी यहाँ पर कम होगी, ठीक है। अगर एक ही जगह पर आपका जो एंगल बन रहा है और सीधी यहाँ पे रोशनी पड़ रही है तो ऑब्वियसली ये एरिया जल्दी हीटअप हो जाएगा, यानी ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ में जैसे duration of days and the nights in the summer और द विंटर्स। अब समर्स में आपने देखा होगा कि गर्मियों में जो दिन होते हैं वो बहुत बड़े होते हैं, ठीक है, सूरज बहुत जल्दी आ जाता है और बहुत देर बाद वो अस्त भी होता है, ठीक है। तो सनराइज़ और जो सनसेट है वो उसमें बहुत समय होता है, ठीक है। विंटर्स में सर्दियाँ आती हैं तो सर्दियों में आपने देखा होगा कि सर्दियों में सूरज बड़ी लेट आता है और बड़ी जल्दी वो अस्त भी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से भी बहुत फ़र्क पड़ता है। फिर आता है अब अर्थ, सूरज की जो रोशनी है उससे अलग अलग तरह के हमारे हीट जोन्स पूरी अर्थ पे बनते हैं, ठीक है। अब जहाँ पे जैसे जैसे एनर्जी आई, एनर्जी यानी सूरज से जो रोशनी मिलती है उस तरह से हमने हीट जोन्स बनाए हैं। तो बेसिकली तीन हीट जोन्स हैं। सबसे पहला जो हीट जोन है वो आता है टॉरिड, ठीक है, जिसको ट्रॉपिकल जोन भी कहा जाता है। फिर आता है टेम्परेट, उसके बाद आता है फ्रिजिड, ठीक है। तो टॉरिड का मतलब अब नाम से ही डिफाइन होता है, जैसे ट्रॉपिकल जोन भी इसको बोला जाता है। तो ये आपका यहाँ पे इक्वेटर से लेकर के 23.5 डिग्री और 23.5 डिग्री तक जाता है मैक्सिमम, ठीक है। तो इसको ट्रॉपिक्स का एरिया भी कहा जाता है। तो इस एरिया में मैक्सिमम हीट होती है पूरी अर्थ में, ठीक है। जो सबसे ज़्यादा जो सोलर एनर्जी या इंसोलेशन जो हमें मिलेगी वो इसी जोन में हमें मिलती है, ठीक है। तो इसी के साथ में जब आपकी यहाँ पर तो सीधी पड़ेंगी सूरज की रोशनी, ठीक है, और जो सूरज की मूवमेंट होती है वो इसी बीच में रहती है, ठीक है, जिसको हम समर सोलेस्टिस और ठीक है, इस नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्परेट है, टेम्परेट का मतलब है कि यहाँ पर धीरे धीरे क्या होगा, आपकी जो सूरज की रोशनी है वो धीरे धीरे यहाँ पे इस तरह से स्लेंटेड होती जाएगी, यानी तिरछी पड़ेंगी। और यहाँ का जो टेम्परेचर होता है वो टेम्परेचर आपका ट्रॉपिकल ट्रॉपिक्स के मुकाबले यहाँ पर टेम्परेट में कम होता है, यहाँ पर मॉडरेट होता है, ठीक है। समर्स जो होती हैं वो काफ़ी शॉर्ट होती हैं, शॉर्ट समर्स, ठीक है। विंटर्स यहाँ पे लंबी होती हैं, ठीक है। अगर हम 66 एंड हाफ डिग्री को क्रॉस कर जाते हैं तो आता है फ्रिजिड जोन, जिसको पोलर जोन के नाम से भी जाना जाता है, जो मोस्टली आपका पूरा जमा हुआ रहता है, ठीक है। तो बर्फ़ यहाँ पर देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर ठंड होती है, ठीक है, इस एरिया में बेसिकली, ठीक है। तो ये जोन हमारा फ्रिजिड जोन है, ठीक है। तो इस जोन को हम पोलर रीजन के नाम से भी जानते हैं। Since it receives the extreme slanted rays of the sun, the temperature is extremely low throughout the year, ठीक है। तो ये इसका पूरा फंडा है। अब नेक्स्ट चैप्टर आता है एयर ऑन द मूव। तो विंड, सबसे पहले हम डेफिनेशन देखेंगे विंड की। तो विंड होती क्या है? तो wind simply horizontal movement of air near the earth surface, ठीक है। अर्थ के सरफेस के बिल्कुल करीब, ठीक है, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट ऑफ एयर, उसको बोलेंगे विंड, ठीक है। अब विंड चलती कैसे है, हवा चलती कैसे है? तो हवा चलती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ, ठीक है। तो ये बेसिकली एक प्रिंसिपल है कि हवा कैसे चलती है। अब यही हमारा जो पूरा प्रिंसिपल है ये डिफाइन करता है हमारे basically pressure belts of the world को, ठीक है। और इसी के साथ में मैंने आपको पहले भी बताया था कि air is made up of tiny molecules, ठीक है। बहुत छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं, उससे बनी होती है, जो कि क्या करती है, कॉन्स्टेंटली वो चारों तरफ हर डायरेक्शन में वो घूमती रहती है, ठीक है। So these molecules when receive and heat up they became lighter, ठीक है, एंड मूव्स अपवर्ड। अब जैसे ही ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, हवा में, अब जब इन पे यहाँ इनको हीट मिलेगी, ठीक है, या जो अर्थ सरफेस से जब ये रेडिएशन होता है तो ये जब हीट इनको मिलती है तो ये क्या हो जाएंगे, ये उस एनर्जी को गेन करेंगे और एनर्जी गेन करने के बाद एक्सपैंड करेंगे। तो एयर क्या हो जाती है, एक्सपैंड होती है, ठीक है। तो इसीलिए जब वार्म एयर होती है वो क्या करती है, वो अपवर्ड यानी अपवर्ड डायरेक्शन में अपलिफ्ट होगी, ठीक है। जो कोल्ड एयर होती है वो डेंस होती है, हैवी होती है, इसीलिए वो क्या करती है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या करती है, वो नीचे आ जाती है, ठीक है। तो वैसे ही अब इस प्रिंसिपल को अगर मान करके हम अगर देखें तो वैसे ही कुछ परमानेंट प्रेशर बेल्ट्स हैं दुनिया में, ठीक है। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। तो atmospheric pressure on the earth surface is not uniform, ठीक है। तो ये बात एक जान लीजिए कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो अर्थ के सरफेस पे यूनिफॉर्म नहीं है, यानी ऐसा नहीं है कि एक जगह आपका जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वहाँ पूरी अर्थ पे वैसा सेम टू सेम है, नहीं, ऐसा नहीं होता, ठीक है। ये वेरी करता है प्लेस टू प्लेस, ठीक है। अब it is influenced by the temperature of the air at a given place, but on a global scale there are a few permanent pressure belts, ठीक है। तो कुछ ऐसी परमानेंट बेल्ट्स हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देखिए, मैंने आपको बताया कि ये इक्वेटर है, ठीक है। यहाँ पर आपकी मैक्सिमम हीट एनर्जी रहती है क्योंकि सूरज की सीधी रोशनी यहाँ पे पड़ती है, ठीक है। और ये टॉरिड जोन है, तो टॉरिड जोन होने के कारण यहाँ पर बन जाती है low pressure belt. Low pressure belt क्यों बनी? क्योंकि सूरज की रोशनी जब पड़ती है तो यहाँ पे जो एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हीटअप हो जाते हैं, और हीटअप होने के कारण ये क्या करते हैं, ये ऊपर उठ जाते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो सबसे पहले हम 30 डिग्री साउथ और 30 डिग्री नॉर्थ की तरफ चलते हैं। यहाँ पर एक परमानेंट प्रेशर बेल्ट है जिसको बोलते हैं सब ट्रॉपिकल high pressure belt, ठीक है, हाई प्रेशर बेल्ट। अब ये हाई प्रेशर बेल्ट है। अब मैंने आपको बताया कि हवा कैसे चलती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ को, ठीक है, तो यहाँ से ऐसे चलेगी। तो जब भी सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर यानी हॉर्स लैटिट्यूड से जब ट्रेड विंड्स आपकी चलेंगी तो ट्रेड विंड्स आपकी जा करके इक्वेटोरियल लो प्रेशर की तरफ जाती हैं और इक्वेटर से वो धीरे धीरे ऊपर उठ जाती हैं। और ऊपर उठने के कारण यहाँ पर जो बीच में समुंदर है, ठीक है, या सी या वाटर बॉडी है, वहाँ से जो पानी लाती है यहाँ पर वो बारिश हो जाती है इक्वेटर के ऊपर। और यहाँ से वो जब धीरे धीरे ऊपर उठ जाती है तो कोल्ड हो जाती है, कोल्ड बारिश हो जाती है। तो बारिश होने के बाद उसमें ये जब ड्राई हो जाती हैं तो जब ये फिर धीरे धीरे ये हाई प्रेशर की तरफ को चल पड़ती हैं। कोल्ड विंड्स हैं तो ऑब्वियसली क्या करेंगे, डाउनवर्ड मूव करेंगे। तो डाउनवर्ड मूव करने के बाद ये फिर से सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर की तरफ को आ जाती हैं, ठीक है। तो देखिए कहाँ से किस डायरेक्शन में इसने मूव किया, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर से इक्वेटर, इक्वेटर से ये ऊपर उठ गई, अपवर्ड लिफ्ट हुआ। जब ये गर्म हो जाती है तो फिर आगे जा कर के ये जैसे ठंडी हो जाती है ऊपर, क्योंकि टेम्परेचर कम होता है तो ऑब्वियसली क्या होगा, ये ठंडी हो जाएगी। तो ठंडी हो जाएगी तो ये फिर से डाउनवर्ड मूवमेंट करेगी, तो sub tropical high pressure in horse latitude पे फिर से दोबारा आ जाती हैं। और यहाँ से ये प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज के रूप में सब पोलार लो प्रेशर की तरफ को अट्रैक्ट होती हैं। और यहाँ से फिर यही सेम डायरेक्शन क्या होगी, यहाँ से फिर ये हवा ऊपर उठ जाएगी, ठीक है। और यहाँ उठ करके ये हवा फिर से हाई प्रेशर की तरफ को यानी पोलर रीजन में चली जाती है, ठीक है। तो इसीलिए ये एरिया पूरा मैक्सिमम कोल्ड रहता है, ठीक है, ठंडा रहता है, ठीक है। तो एक तो आपकी आ जाती है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट जिसको डोल्ड्रम्स के नाम से जाना जाता है। दूसरी है सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट जिनको हॉर्स लैटिट्यूड्स के नाम से जाना जाता है, सब पोलार लो प्रेशर, ठीक है, एंड हाई प्रेशर बेल्ट, ठीक है। तो ये इसको इन नामों से जाना जाता है, ठीक है। The region around the north and the south pole are very cold, therefore the air is also very cold, it is dense and heavy. हमेशा याद रखिएगा जो ठंडी हवा होती है वो डेंस होती है और बहुत ज़्यादा हैवी होती है, इसीलिए वो डाउनवर्ड मूवमेंट करती है, ठीक है। It keeps on piling up, this produces polar high pressure belt around the two poles. तो ये हाई प्रेशर बेल्ट्स यहाँ पर हमारी बन जाती है, ठीक है। आगे जो नेक्स्ट NCERTs हैं उसमें हम काफ़ी डिटेल में इस सबको पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि कुछ सेल्स हैं इसके ऊपर, तो उन सेल्स को भी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है।
सो नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो परमानेंट विंड बेल्ट्स भी हैं इसी के साथ में, ठीक है, जैसे जो हवा चलती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि परमानेंट विंड होती क्या है। तो winds blowing constantly throughout the year in a particular direction, ठीक है, आर कॉल्ड प्रिवेलिंग, परमानेंट और प्लेनेटरी विंड्स। तो तीन तरह के नाम इनको दिए जाते हैं क्योंकि ये थ्रू आउट द ईयर एक कांस्टेंट, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में बहती रहती है हवा, ठीक है। तो ये विंड ब्लो करती है, तो इसीलिए इनको prevailing winds, permanent winds and planetary winds के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो three main planetary winds which blow constantly from high pressure belts of the world throughout the year, ठीक है। तो जैसे कि ट्रेड विंड्स हैं, वेस्टर्लीज हैं या पोलर विंड्स हैं, तो इन नामों से इनको जाना जाता है। तो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट यही है, ठीक है। तो आइए चलिए जानते हैं इनके बारे में कि क्या क्या है। सबसे पहले ट्रेड विंड्स के नाम से जानते हैं। तो ट्रेड विंड्स मैंने जैसा कि आपको बताया कि ट्रेड विंड्स आपकी इक्वेटोरियल, आपकी सबसे पहले सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर से, हॉर्स लैटिट्यूड से इक्वेटोरियल लो प्रेशर की तरफ को चलती हैं, उनको हम क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं ट्रेड विंड्स, ठीक है। ट्रेड विंड्स के नाम से जाना जाता है। ये एक्चुअली डिफ्लेक्ट हो जाती हैं कॉरियोलिस फोर्स की वजह से। तो कॉरियोलिस फोर्स बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर्स में क्या होती है, ठीक है। तो winds blowing from subtropical high pressure belts towards the equatorial low pressure belt are called trade winds, ठीक है। अब ट्रेड, अब वर्ड ट्रेड का मतलब है has been derived from a Latin word trade, trade which means constant direction, जो कि एक कांस्टेंट डायरेक्शन में बहती रहती हैं, तो इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? ट्रेड विंड्स, ठीक है। फिर है westerlies. So these winds are blowing from the subtropical high pressure belts towards the subpolar low pressure belts, ठीक है। 23 एंड हाफ, ठीक है, एंड हाफ नॉर्थ से 60 डिग्री एंड हाफ पे जो नॉर्थ की तरफ को जो हवा चलेगी, ठीक है, यहाँ पर हाई प्रेशर है, यहाँ पर क्या है? लो प्रेशर, ठीक है। जब ये चलेगी तो हम इसको क्या बोल देंगे, ये कौन सी है? Westerlies. They blow from the south west in the northern hemisphere, from the north west in the southern hemisphere. तो ये इनकी पर्टिकुलरली डायरेक्शन है। साउथ वेस्ट ये चलती हैं नदर्न हेमिस्फीयर में और नॉर्थ वेस्ट ये चलेंगी सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। फिर आती है पोलार विंड्स। तो पोलर विंड्स आपकी, these winds blow from the polar high pressure areas, ठीक है। तो यहाँ से ये चलती हैं। In the northern hemisphere these their direction is from north east, ठीक है। In the southern hemisphere they blow from the south east, ठीक है। तो ये इनकी डायरेक्शन है। उसके बाद कुछ मॉनसून विंड्स भी हैं। मॉनसून विंड्स भी आपकी जनरली पर्टिकुलर विंड्स के नाम से भी इनको जाना ही जाता है, क्योंकि एक्चुअली इनका जो मतलब है ये सिंपल है कि ये रिवर्स विंड्स होती हैं, रिवर्स हो जाती है इनकी डायरेक्शन, ठीक है। Winds which reverse their direction with the change in temperature between summer and the winter cause great difference in the pressure conditions over the interior parts of a big continent like Asia and the surrounding seas, ठीक है। तो जब आपने देखा होगा कि मानसून जब भी आता है तो गर्मियों में बेसिकली और एक विंटर्स का जो अलग अलग है, ठीक है, तो दोनों एक पूरा अलग तरह का पूरा फिनोमिना है, ठीक है। Hence the wind start moving from land to sea in winters, ठीक है, from sea to land in summers, ठीक है। तो क्या होता है कि आपकी लैंड से सी की तरफ चलती हैं, ठीक है, तो लैंड पे क्या होगा, यहाँ पर हाई प्रेशर जोन बनेगा और सी पे क्या होगा, एक लो प्रेशर जोन बनेगा, ठीक है। तो हाई टू लो चलेगी, ठीक है, और सी पे क्या है आपका, यहाँ पर आपका हाई प्रेशर जोन बन जाएगा और लैंड पे आपका लो प्रेशर जोन बन जाएगा, ठीक है। ये समझाऊंगा आपको एक I T C Z, ठीक है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन इसको कहा जाता है। तो ये पूरा मूव करता है, ठीक है। इंडियन ओशन का एग्जाम्पल लेकर के आपको नेक्स्ट लेक्चर में इसके बारे में बता दूंगा। तो अभी आप इतना समझिए कि जस्ट हम अभी इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, कौन कौन सी चीज़ें हैं, क्या है, अभी हम इनको पढ़ेंगे ग्रेट डिटेल में, ठीक है। फिर आती है local winds. So there are some winds blow only at during a particular period of day और the year in a small area, ठीक है। तो कुछ जैसे लू चलती है India में, तो लू कब चलती है, लू चलती है बेसिकली आपकी गर्मियों में, ठीक है। तो गर्मियों में लू चलती है, तो इसी के साथ में फिर आपका सी हो गया या फिर लैंड हो गया, तो सी ब्रीज, लैंड ब्रीज, तो ये दिन और रात में चलती है, ठीक है। या कैटियाबैटिक विंड्स होती हैं या माउंटेन स्लोप्स में जब वो चलती हैं, ठीक है। तो ये सारी during winters area areas adjacent to highlands experience a local wind called katabatic winds, ठीक है। Katabatic is a Greek word which means moving down, ठीक है। तो माउंटेन के ऊपर से जब हाई प्रेशर से जब डाउन यानी लो प्रेशर की तरफ को जाएंगे तो उसको बोलते हैं कैटाबैटिक, ठीक है। So this air is dry, example Mistral. तो मिस्ट्राल आपकी एल्प्स जो कि फ्रांस में आपके माउंटेन रेंज है, तो वो मेडिटेरेनियन सी की तरफ को जो हवा चलती है तो उसको हवा बहती है बेसिकली, तो उसको हम क्या बोलेंगे, मिस्ट्राल, ठीक है। India में लू बेसिकली क्या है, एक लोकल विंड है। तो अब चलते हैं वाटर की तरफ को। तो तीसरा चैप्टर आता है वाटर इन द एयर, ठीक है। तो अब हमारी जो अर्थ है उसमें सेवेंटी परसेंट जो हिस्सा है वो क्या है, पानी से घिरा हुआ है, ठीक है बेसिकली। तो इसीलिए इसको ब्लू प्लेनेट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसको एक नाम दिया गया है, या वाटरी प्लेनेट भी कहा जाता है अर्थ को, ठीक है, क्योंकि जब हम स्पेस से अर्थ को देखते हैं तो हमें ये पूरा नीला दिखाई देता है, ठीक है। तो water vapour is defined as the water in the form of gas present in the air, ठीक है। It is most valuable gas of the atmosphere, ठीक है। While it is present in large amounts in low latitudes and over oceans. तो लो लैटिट्यूड्स मीन्स यहाँ पर जब जीरो डिग्री यानी इक्वेटर पे सबसे ज़्यादा वाटर वेपर्स होते हैं। वाटर वेपर इसलिए ज़्यादा होते हैं क्योंकि इवेपोरेशन रेट यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हाई रहता है, ठीक है। इवेपोरेशन रेट, तो इवेपोरेशन रेट अगर ज़्यादा हाई होगा तो ऑब्वियसली क्या होगा, हवा में ज़्यादा सैचुरेशन होगी, उसमें ज़्यादा मॉइस्चर होगा, ठीक है। तो इसीलिए ट्रॉपिकल जोन कहा जाता है इसको, ठीक है। बारिश यहाँ पे काफ़ी अच्छी होती है, ठीक है। तो इसीलिए It plays an important role in the heating and the cooling of the temperature and the day, uh, day-to-day changes in the weather. क्योंकि ऐसा होता है कि जब भी आपकी यहाँ पे वेपोरेशन रेट हाई होगा तो ऑब्वियसली क्लाउड्स बनेंगे, क्लाउड्स बनेंगे तो बारिश होगी, बारिश होगी तो आपका ऑब्वियसली जो टेम्परेचर है उसमें बहुत सारा डिफरेंस आएगा, ठीक है। फिर आता है ह्यूमिडिटी। तो ह्यूमिडिटी क्या होती है? The amount of water vapour present in the air is called humidity simply, ठीक है। कि हवा में आपके जो अमाउंट ऑफ, कितने अमाउंट में वाटर वेपर प्रेजेंट है उसको हम बोलेंगे ह्यूमिडिटी, ठीक है। It is closely related to the temperature of the air, ठीक है। अब जैसे जैसे एयर का टेम्परेचर इंक्रीज होगा वैसे वैसे उसकी जो कैपेसिटी है मॉइस्चर गेन करने की, होल्ड करने की, वो भी इंक्रीज करेगी, ठीक है। Air can hold some amount of water, when it surpasses that limit it is known as saturated air, ठीक है। तो हवा में या एयर में आपका एक लिमिट होती है वाटर वेपर्स को होल्ड करने की, ठीक है। अगर वो उस लिमिट से ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तो क्या हो जाता है, एयर आपकी सेचुरेटेड हो जाती है, ठीक है। तो वैसे ही कॉन्डेंसेशन आता है। तो कॉन्डेंसेशन क्या होती है? The capacity of air to hold water vapour increases rapidly with increase in temperature. जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करेगा वैसे वैसे जो आपकी एयर में जो वाटर वेपर होल्ड करने की जो कैपेसिटी है वो भी इंक्रीज करती जाएगी, उसको बोलेंगे कॉन्डेंसेशन, ठीक है। फिर आता है dew point. The temperature at which the air gets saturated is known as dew point. अब जैसे ही आपका ऐसे टेम्परेचर पे जहाँ पे एयर क्या हो जाएगी, सैचुरेट हो जाएगी, उसको हम क्या बोलेंगे, ड्यू पॉइंट। फिर एक कॉन्डेंसेशन न्यूक्लियाई, तो tiny particles of matter such as dust, ठीक है। तो हवा में आपको पता होगा कि धूल भी उड़ती रहती है, ठीक है। तो इसी के साथ में ये जो हवा है वो एज अ काम करती है कॉन्डेंसेशन ऑफ वाटर वेपर्स। तो वाटर वेपर्स चिपक जाते हैं इनसे, ठीक है। तो फिर धीरे धीरे क्या होता है, ये क्लाउड्स बन जाते हैं, ठीक है। अब क्लाउड्स बन जाते हैं तो बहुत सारे millions of minute droplets of water और the tiny crystals of the ice hang in the air and float with air currents. Air currents means बहुत बड़े बड़े जो बादल होते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे ये पूरा, इसको हम क्या बोलेंगे, एयर करंट। तो इसमें छोटी छोटी जो ड्रॉपलेट्स होती हैं ये पूरा क्लाउड बनाती हैं कॉन्डेंसेशन की वजह से, ठीक है। तो ये होने के बाद ये जो पूरा मूव करता है तो उसको क्या बोलेंगे हम, इसको हम बोल देंगे एयर करंट्स, ठीक है। तो these visible aggregates of minute droplets of water और ice crystals are known as clouds, तो उनको क्लाउड्स कहा जाता है, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि ये छोटी छोटी जब ड्रॉपलेट्स होती हैं धीरे धीरे, तो जब ये आपस में मिलेंगी तो डस्ट पार्टिकल ये भारी हो जाती हैं, तो जैसे ही भारी होंगी तो ये धीरे as in the form of precipitation ये गिर जाएंगे। अब प्रेसिपिटेशन आपका होता क्या है, falling of solid and the liquid water on the earth surface is called precipitation. ये रेन में भी हो सकती है, ठीक है, स्नो में भी हो सकती है, या फिर हेल में पड़ सकती है। तो different different types of precipitation हो सकता है, ठीक है। फिर relief rainfall, in India the western parts of Western Ghat receive heavy rainfall but the eastern parts falls in the rain shadow region, ठीक है, रेन शेडो रीजन मीन्स मान लीजिए ये एक पहाड़ है जिसको हम वेस्टर्न घाट्स के नाम से जानते हैं, हवा आ रही है मॉइस्चर लेके समुंदर से, जब यहाँ से वो यहाँ इस पहाड़ पे टकराती है तो धीरे धीरे जब ऊपर जाएगी तो ऑब्वियसली टेम्परेचर क्या कर जाएगा, टेम्परेचर आपका डिक्रीज़ कर जाएगा, और यहाँ पर जा कर के जैसे ही आपकी कॉन्डेंसेशन होगी तो वैसे ही यहाँ पर क्या होगी, बारिश हो जाएगी। जब ये हवा यहाँ से पूरा अपना मॉइस्चर गिरा करके, यानी टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो मॉइस्चर अगर इसमें बचा होगा फाइनली वो जा करके इधर लेकर के आती है, तो यहाँ पे बन जाता है रेन शेडो जोन, यहाँ पर बारिश बहुत कम होती है। ठीक है, तो इसीलिए आप देखोगे कि यहाँ पर आपके मैक्सिमम फार्मर सुसाइड्स होते हैं India में, महाराष्ट्र जैसे स्टेट्स में। ठीक है, तो इसकी वजह ये है। फिर आता है oceans, waters and their circulations. तो ocean is the body of water that covers most of the earth. तो जैसा मैंने आपको बताया कि सेवेंटी परसेंट जो पानी है वो यहाँ से घिरा हुआ है। ठीक है, तो मेजर जो ओशियंस हैं, अटलांटिक हो गया, पैसिफिक हो गया, ठीक है, आर्कटिक हो गया, ठीक है, इसी के साथ में अगर आप हम देखें इंडियन ओशन हो गया, ठीक है, तो ये मेजर ओशियंस हैं दुनिया में। ठीक है, तो इसी के साथ में अगर देखें हम four fifth of the southern hemisphere, यानी जो हमारा ये सदर्न हेमिस्फेयर है, ठीक है, इसका कितना है, फोर फिफ्थ, ठीक है, जो एरिया है वो किससे है, वो पूरा पानी पानी से घिरा हुआ है। ठीक है, वैसे ही आपका थ्री फिफ्थ जो है वो नदर्न हेमिस्फेयर आपका पानी से घिरा हुआ है। ठीक है, तो ओशियंस मॉडिफाई लैंड टेम्परेचर, तो इसको आप ज़रा ध्यान दीजिएगा कि ओशियंस क्या करते हैं, ये आपके मॉडिफाई करते हैं लैंड टेम्परेचर को। They are the source of water vapour which forms clouds. ठीक है, तो ऑब्वियसली पानी यहीं से हमें मिलता है समुंदर से, या जो वाटर बॉडीज़ होती हैं तो फिर वो क्लाउड्स बनते हैं। ठीक है, इसी के साथ में जो पानी है आपका वो थ्री काइंड्स में आपका बेसिकली मूव करता है, जैसे वेव्स, करंट्स या टाइड्स। ठीक है, तो वेव्स सबसे पहले हम क्या बोलेंगे, तो these are caused by the pushing action of the wind. जब भी हवा, मान लीजिए आपकी वाटर पानी की कोई बॉडी है, ठीक है, इसी के साथ में ये जो हवा है ये इसके साथ में बह रही है, तो हवा क्या करेगी, जो यहाँ पर जो ये पानी के जो आपके जो छोटे छोटे जो पार्टिकल्स हैं मूव हैं, इन पे जब यहाँ से टकराएगी तो टकराने के कारण ये एक फोर्स लगाती है, इनको पुश करेगी। तो जैसे जैसे पुश करेगी तो वैसे वैसे क्या होगा, यहाँ पर आपकी वेव्स बन जाएंगी। ठीक है, तो ऐसे पानी क्या करता है, ये आपका मूव करता है। ठीक है, दूसरा आता है टाइड्स। अब टाइड्स का जनरली क्या होता है कि टाइड्स आपके जनरली जो attraction force of sun and the moon होती है उसी के कारण ये पानी खींचा चला आता है। ठीक है, तो वैसे ही the sea water rises and the falls twice a day at a regular intervals, so this alternate rising and the falling of the sea water called a tide. ठीक है, तो ज्वार भाटा के नाम से जिसको जाना जाता है तो उसको बोलते हैं टाइड। ठीक है, और अगर आप देखें तो कुछ हमारे जो टाइड्स हैं वो हेल्प करते हैं हमें हमारे पोर्ट्स को रन करने के लिए, जैसे कांडला है, ठीक है, गुजरात के पास यहाँ पे आपको कांडला मिल जाएगा, ठीक है, या डायमंड हार्ब हार्बर है, ठीक है, वेस्ट बंगाल में, ये वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। तो ये जो है ये आपके डिपेंड करते हैं टाइड्स के ऊपर, ठीक है। फिर आता है ओशन करंट्स। अब लार्ज अमाउंट में जहाँ पर वाटर मूव करता है ओशंस में, उसको हम क्या बोलते हैं, ओशन करंट्स, ठीक है। ओशन करंट्स में या it may take the form of a current और अ ड्रिफ्ट, ठीक है। The constant flow of water on the surface of a ocean as a stream in a definite direction is called an ocean current. तो दो तरह के करंट बेसिकली होते हैं, एक होते हैं वार्म करंट्स, दूसरे होते हैं कोल्ड करंट्स। वार्म करंट्स, अब यहाँ पे देखिए सारा पानी है, ठीक है, ये आपका नॉर्थ पोल है, ये यहाँ पर आपका साउथ पोल है। तो मैंने आपको कहा था कि ये एरिया पूरा बर्फ़ से क्या रहता है, जमा हुआ रहता है, ठीक है। तो दिस रीज़न ऑल्सो, तो ऑब्वियसली यहाँ पे टेम्परेचर धीरे धीरे कम है, इक्वेटर पे आपको मैक्सिमम हीट मिलेगी, यानी यहाँ पर टेम्परेचर आपका बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पानी भी है वो भी गर्म हो रहा है, जो आपका समुंदर में पानी है तो वो गर्म हो रहा है, ठीक है। अब ये गर्म होगा तो ये धीरे धीरे पानी मूव करेगा। अब ये मूव किस तरफ करेगा, तो ये मूव करेगा इक्वेटर से आपका अगर नॉर्थ की तरफ को जा रहा है तो ये पोल्स की तरफ को जाना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अब मान लीजिए ये ग्रीनलैंड है, ठीक है, ये एरिया काफ़ी ठंडा रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो इसका जो यहाँ पर एरिया है ये भी ठंडा है, ठीक है। अब जो ओशन करंट है जब ये मूव करेगा इस अपर डायरेक्शन में, तो यहाँ जा कर के ये जो गर्म पानी है जब ये ठंडे एरिया में जाएगा तो वहाँ पर वहाँ का जो टेम्परेचर है इसको ये क्या कर देगा, मॉडरेट करेगा, इसको ये चेंज करेगा, यानी वहाँ पर भी तो हल्की हल्की इनको गर्मी प्रोवाइड करेगा। तो ऐसे बहुत सारे जो करंट्स हैं वो लगातार समुंदर में घूम रहे हैं, ठीक है, लगातार चलते रहते हैं, पानी बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ क्वांटिटी में चलता रहता है, ठीक है। तो वैसे ही ऊपर से जब ये कोल्ड करंट आते हैं, मान लीजिए ये सहारा डेजर्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट, ठीक है, अब ये तो गर्म होता है ऑब्वियसली, तो यहाँ से जो ये कोल्ड करंट्स आते हैं तो यहाँ पर जब ये इस कोस्ट पे टकराते हैं आकर के, तो इस कोस्ट पे टकराने के कारण यहाँ पर जो इतनी गर्मी है यहाँ पर आकर के इसको थोड़ा सा ये क्या कर देते हैं, यहाँ पर इसका जो टेम्परेचर है उसको कम कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे ही बहुत सारे जो आपके करंट्स हैं वो चलते रहते हैं, यहाँ से आपके करंट एंड कोल्ड करंट्स, ठीक है। ऊपर से अगर देखेंगे तो यहाँ से आपका आपके जो वार्म करंट है वो आते हैं, ठीक है। पढ़ेंगे इसके बारे में नेक्स्ट लेक्चर में कौन कौन से करंट्स हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने कहा कि ओशन करंट्स का इफेक्ट बहुत ज़्यादा रहता है, कंसिडरेबल अमाउंट में रहता है। ये क्लाइमेट में फ़र्क डाल देते हैं, एग्रीकल्चर में फ़र्क डालते हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में फ़र्क डालते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में फ़र्क इसलिए डालते हैं कि कई बार जहाँ पर ये आपका गर्म और ठंडा जो आपका यानी वार्म एंड कोल्ड करंट जहाँ पे मिलता है वहाँ पर आपके ग्रेट फिशिंग जोन्स बन जाते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से सो नेक्स्ट इसी में आता है chapter six, North America land and climate. तो ये देखिए मैप में मैंने आपको बताया है नॉर्थ अमेरिका। तो ये थर्ड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है दुनिया का। तो पहला और दूसरा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कौन कौन से कॉन्टिनेंट आपके पहला और दूसरा in terms of area wise बड़े हैं, ठीक है। तो चलिए जानते हैं नॉर्थ अमेरिका के बारे में। तो ये नॉर्थ अमेरिका है बेसिकली। तो नॉर्थ अमेरिका में अगर हम देखें तो ये एरिया जो है आपका वो पोलर रीजन में आ जाता है, ठीक है। ये ये आपका कनाडा है, तो नॉर्थ अमेरिका, ये कैनेडियन शील्ड है। शील्ड का मतलब कभी यहाँ पर बहुत बड़े बड़े माउंटेन्स होते थे, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि ये माउंटेन्स इरोडेड होते गए, इरोड होते गए, तो बाद में एक शील्ड बन गई, ठीक है, जिसकी आज बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस है, ठीक है। ये आपकी नॉर्थ अमेरिका की फेमस लेक्स हैं, लेक सुपीरियर, लेक एरी, ठीक है। तो ये सारी आपकी लेक मिशिगन, तो ये इम्पॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। फिर इसी के साथ में ये अलास्का रेंज है। अलास्का रेंज के साथ अगर आप देखें तो फिजिकल फीचर्स में <clears throat> अगर हम देखते हैं तो ये सियारा नवेडा है, ठीक है, ये रॉकीज माउंटेन्स हैं, ठीक है, इनको वेस्टर्न कॉरिडोर्स भी इनको बोला जाता है, ठीक है, इस पूरी रेंज को, इसको। बाकी ये छोटी छोटी रेंज है, उसके बाद जैसे कोस्ट रेंज है, ठीक है, या कास्केड रेंज होगी, ये सियारा नवेडा यहाँ नीचे तक जाती है। ये कोस्टल प्लेन्स हैं जिनकी काफ़ी सिग्निफिकेंस हमें इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस है। ये एपलेशंस माउंटेन्स हैं, किसी ज़माने में ये बहुत ज़्यादा हाई हुआ करते थे, लेकिन धीरे धीरे रिवर्स ने इनको काफ़ी इरोड कर दिया। ये ग्रेट प्लेन्स हैं, इसी के बीच में एक दो हमें डेजर्ट्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है, और कुछ नेशनल पार्क्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले फिजिकल फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो फिजिकल फीचर्स में जो कैनेडियन शील्ड है वो सबसे पहले आती है, ठीक है। It covers half of the Canada in the north. It is formed of ancient hard rocks. तो एंशिएंट हार्ड रॉक्स से ये बनी हुई है, ठीक है, जो ऐसी रॉक्स जो सबसे पहले बनी थी, ठीक है। Due to the continuous erosion and the weathering its average height has been reduced to 300 and 400 meters. तो इतनी इनकी हाइट अभी तक रह चुकी है। A large part of it covered with swamps and the number of lakes like the Great Bear Lake, ठीक है, the great lakes like Huron, Superior, Michigan, Erie, Ontario. तो ये जो रीज़न है आपका कैनेडियन शील्ड का, यहाँ अगर अगर आप देखें तो कनाडा और इसके साथ में आपको जो यूएसए की स्पेशली जो इंडस्ट्रियल एरिया है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो ये लेक्स एज सामान को अगर आप देखें तो गुड्स को ये ट्रांसपोर्ट करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हैं, ठीक है, इनलैंड ड्रेनेज के लिए स्पेशली।
तो यहाँ पर ये किया जाता है। तो फिर आता है नाइग्रा फॉल्स। तो नाइग्रा फॉल्स भी आपका बिटवीन है Lake Erie and Lake Ontario, ठीक है। Saint Lawrence is an important river of the region, falls into Atlantic Ocean. फिर है एपलेशियन माउंटेन्स। तो एपलेशियन माउंटेन्स ये रहे आपके अमेरिका के, ठीक है। Located in the north east, they are also known as Eastern Highlands. तो ईस्टर्न हाईलैंड्स के नाम से भी इनको जाना जाता है, ठीक है, एपलेशियन माउंटेन्स को। तो Appalachian Mountains were once very high. तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये बहुत हाई हुआ करते थे, लेकिन over the years they have been eroded by the glaciers and the rivers, ठीक है। Hudson River flows through the Appalachian Mountains. Mineral resources, अब यहाँ पे कोल मिलता है, कॉपर मिल जाता है, लेड मिलता है, ठीक है। अब है सेंट्रल हाईलैंड्स। अब they lie between the Western Cordilleras, ठीक है, and the Eastern Highlands. Missouri, Mississippi basin has very fertile soil. तो यहाँ पर आपकी ये मिसिसिपी रिवर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर देखें तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, काफ़ी फर्टाइल सॉइल मिलेगी, ठीक है। तो चलिए आगे इनको डिफाइन करते हैं। बेसिकली वेस्टर्न कॉर्डिलरास, तो इसमें मैंने आपको बताया कि सबसे जो हाईएस्ट रेंज है वेस्टर्न कॉर्डिलरास की वो कौन सी है, माउंट मैकिनले। माउंट मैकिनले, इसको आप याद रखिएगा, ये अलास्का में है, ठीक है। अलास्का किसका पार्ट है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, ठीक है, जो इन्होंने रशिया से खरीद के किया था। Most of the rivers of the North America rise in the Western Cordilleras, जो कि ये अगर आप माउंटेन रेंज अगर आप देखते हैं अलास्का, ये पूरी रॉकीज माउंटेन रेंज, इसको बोलते हैं वेस्टर्न कॉर्डिलरास, ठीक है। तो यहाँ से मैक्सिमम आपकी रिवर्स निकलती हैं। The Western Cordilleras consist of several parallel ranges. तो कौन कौन सी हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट आएगी रॉकी माउंटेन रेंज, ठीक है, जो इनमें सब में प्रोमिनेंट है। उसके बाद है कोस्टल रेंज, ठीक है, या सिवारा नवेडा, ठीक है, ये दो जो हैं वो इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं। Great Basin is the largest inter mountain plateau. Inter mountain plateau यानी दो माउंटेन्स हैं उनके बीच में जो प्लेटो है उसको क्या बोलेंगे, इंटर माउंटेन। उसका क्या नाम है, ग्रेट बेसिन, ठीक है। South of the Great Basin is Colorado Plateau, ठीक है, तो Colorado Plateau, so very long and the deep gorges, ठीक है, with wall like sides as known as canyons, ठीक है, कैन्यंस भी इसको बोला जाता है, तो इस नाम से इनको जाना जाता है। बहुत फेमस है, बहुत टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं, ठीक है। और इसके साथ में जो the Great Canyons of Colorado is the largest of its kinds, is famous all over the world for its natural beauty, ठीक है। The Western Cordilleras also have many active volcanoes in Alaska, तो इसमें काफ़ी एक्टिव volcanoes भी हैं क्योंकि रिंग ऑफ फायर के काफ़ी नज़दीक है, ठीक है, and Mexico.
The most famous geyser in is the Old Faithful in the Yellowstone National Park. ये काफ़ी फेमस आपका नेशनल पार्क है, तो इसको याद रखिएगा। गीज़र मीन्स जो बेसिकली जो पानी, गर्म पानी नीचे से आता है, ठीक है, अर्थ के इंटीरियर से निकल करके, जो कि गर्म रॉक्स वगैरह से वहाँ से निकलता है, तो उसको बेसिकली क्या बोला, Old Faithful in Yellowstone National Park, ठीक है। तो मुझे बताइएगा येलोस्टोन नेशनल पार्क एक्चुअल में है कहाँ पर, और इसके साथ में कौन सी माउंटेन रेंज है, और कौन सा इसके साथ में प्लेटो, और किस लिए ये फेमस है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है क्लाइमेट एंड नेचुरल वेजिटेशन, ठीक है। तो क्लाइमेट के बारे में सबसे पहले अगर नॉर्थ अमेरिका की बात करते हैं तो ये पूरा पोलर रीजन आता है ये सारा, ठीक है। तो यहाँ ऑब्वियसली ठंड काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। इसके बाद अगर देखें तो ये भी कोल्ड जोन है, ठीक है। फिर आता है यहाँ पर टेम्परेट जोन, ठीक है, ये यहाँ पर ड्राई और आपका डेजर्ट जोन है, ठीक है, बेसिकली ये ये ये, ठीक है। फिर यहाँ पर ये ट्रॉपिकल जोन है, यहाँ पे मैक्सिमम हीट एनर्जी हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो Western Highlands and the Appalachian Mountains play important role in shaping the climate of the continent. These relief features leave the central plains open to the influence of both the cold winds from the north. अब ये यहाँ पर क्या है, इस तरह से ये पैरेलल रेंजेस हैं जो मैंने आपको बताया, वेस्टर्न कॉल्डरास, ठीक है, चाहे रॉकीज़ हो गया, सियारा नवेडा हो गया, ठीक है, या कास्केड रेंज हो गया। तो इस रेंजेस में क्या है कि नॉर्थ से ठंडी हवा इधर आती है, ठीक है, और साउथ से क्या होगी आपकी वार्म एयर यहाँ से आएगी। तो ऑब्वियसली यहाँ पे आपका कॉन्टिनेंटल टाइप का क्या होगा, क्लाइमेट होगा, ठीक है, क्योंकि अगर ओशन में जो करंट्स हैं आपके वो मॉडरेट करेगा तो वो कोस्टल का जो एरिया है उसी को मॉडरेट करने वाला है, ठीक है। लेकिन इंटीरियर्स में क्या होगा, वहाँ पर अलग तरह का पूरा कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंटल क्लाइमेट होता है, ठीक है। तो वैसे ही ocean currents also influence temperature and the rainfall in the North America. The western coast in the north faces the winds coming from the west known as westerlies, and the southeastern coast comes under the influence of trade winds. ठीक है, तो Arizona has less than 25 centimeters of annual rainfall, hence this area is a desert. फिर आता है नॉर्थ अमेरिका में रिसोर्सेज और वहाँ पे किस तरह की टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है, तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो जैसा कि North America consist sixteen percent of the total area of the world, what contains only nine percent of the population. तो सिक्सटीन परसेंट टोटल एरिया इसके पास uh, पूरी दुनिया का है, लेकिन नाइन परसेंट की इसकी पॉपुलेशन पूरी दुनिया में है, ठीक है। It is the most prosperous and the highly industrial continent of the world, well trained and the skilled man power, application of high level of technology, ठीक है, फर्टाइल सॉइल, एक्सटेंसिव ग्रासलैंड्स या डेयरी इंडस्ट्री, पेपर इंडस्ट्री, ठीक है। तो फिशरीज़ में भी काफ़ी ये लोग रिच हैं। तो सबसे पहले अगर हम लैंड रिसोर्सेज की बात करें तो very rich in agriculture resources, scientific method of cultivation, Farms are very large and the most of the agriculture operations are done by the machines, ठीक है। बहुत बड़े बड़े यहाँ पर खेत हैं, ठीक है। बड़े बड़े खेतों पे आप ऑब्वियसली हल तो चलाएंगे नहीं, तो क्या करते हैं, बड़ी बड़ी मशीनरीज होती हैं इनके पास, जैसे बड़े बड़े ट्रैक्टर होंगे, बड़े बड़े थ्रेशर्स होंगे, तो उनसे ये इस इन फार्म्स पे क्या करते हैं, एग्रीकल्चर होते हैं, ठीक है। बेसिकली तो ये यहाँ पर किया जाता है, बहुत हाई लेवल की जो टेक्नोलॉजी है उसका ये यूज़ करते हैं, ठीक है। मेज़ हो गया, बीट हो गया, बार्ले हो गया, यहाँ के इंपॉर्टेंट सीरियल्स होते हैं जो नॉर्थ अमेरिका में लगाए जाते हैं, ठीक है। Other important crops like cotton, tobacco, soybean, ठीक है, लिनसीड, तो ये सब यहाँ पर लगाए जाते हैं। तो मेज़ को कहा जाता है कि मेज़ का प्लांट जो है वो बेसिकली जो originated in South America, where it is South America, it is about North America, ठीक है। तो नॉर्थ अमेरिका में ये प्लांट जो था वो सबसे पहले ओरिजिनेट हुआ था, या वहाँ के लोग इसको उगाते थे, ठीक है, ओरिजिनली। तो स्टेपल फूड भी वहाँ का ही है इवन टुडे, आज भी। Along the coast of Gulf rice, ठीक है, या फिर शुगर केन आर ग्रोन, ठीक है। तो आप देखते हैं कि जैसे आप मैक्सिको की तरफ को जाते हैं, नीचे की तरफ को, तो ट्रॉपिकल एरिया है। Central America, basically Central America में आपका बनाना लगाया जाता है। तो West Indies is known for sugar cultivation, तो वेस्ट इंडीज़ भी आपका बहुत नज़दीक है। तो इवन क्यूबा, ठीक है, एक जो छोटी सी आइलैंड कंट्री है क्यूबा, क्यूबा को बोला जाता है sugar wall of the world, sugar wall of the world, ठीक है। वैसे जो डेयरी कैटल है ये भी ह्यूमन रीजन्स में काफ़ी इनका यूज़ किया जाता है। तो फॉरेस्ट वेल्थ आपकी अगर हम देखें तो फॉरेस्ट वेल्थ में यहाँ पर आपका जो नॉर्थ में अगर हम देखते हैं तो इनमें कॉन कॉनिफरस फॉरेस्ट मिलते हैं जो कि कनाडा का पार्ट कवर करते हैं, northern United States and the western Cordilleras, ठीक है। Great source of softwood, softwood हमें यहाँ से मिल जाता है। In the southern part of the temperate region deciduous forest, यानी जो कि जिनकी पत्तियाँ झड़ जाती हैं तो वैसे फॉरेस्ट होते हैं, पाइनएप्पल्स, ओक, ठीक है, beech grow along with coniferous trees, ठीक है। Tropical rain forest is found in southern Mexico and the countries of Central America. So these forest yield good quality of hardwood such as mahogany and the logwood, ठीक है। Minerals and the power resources, major producer of petroleum, petroleum का काफ़ी बड़ा प्रोड्यूस प्रोडक्शन यहाँ किया जाता है। नेचुरल गैस, निकल, जिंक, ठीक है, gold, silver, copper, iron ore, तो इस तरह की कोई यहाँ पर कमी नहीं है, ठीक है। इसलिए काफ़ी हाईली इंडस्ट्रियलाइज्ड कॉन्टिनेंट भी है। इसके साथ में कैनेडियन शील्ड के बारे में मैंने आपको जैसे बताया, ये तो काफ़ी इसकी इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस है क्योंकि यहाँ पर निकल, आयरन ओर, ठीक है, गोल्ड, प्लैटिनम, कॉपर ये मिल जाता है। Lake Superior is the leading producer of high grade iron ore in the North America. तो लेक सुपीरियर के बारे में एक और चीज़ यहाँ पे बताता हूँ। It is The most sweetest water lake in the world, ठीक है, पूरी दुनिया में सबसे बड़ी और मीठे पानी की झील लेक सुपीरियर है, ठीक है। तो the Appalachian highlands produce a large amount of anthracite and high grade bituminous coal, ठीक है। तो ये एंथ्रेसाइट एंड बिटुमिनस जो है ये एक तरह का कोल है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का कोल यहाँ पर मिलता है, ठीक है, एपलेशियन हाईलैंड्स में। ये कहाँ पे है एपलेशियन हाईलैंड्स? ये बिल्कुल अमेरिका में हमारे किस साइड है? ईस्टर्न साइड है, ठीक है। फिर आता है the western Cordilleras have vast deposit of copper. This region also possesses mineral oil, natural gas, coal, ठीक है, रॉक फॉस्फेट, तो यहाँ पर होता है, ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट, अब हम थोड़ा सा इसको और कंट्रीज़ के बेसिकली इस पर थोड़ा फोकस करेंगे। तो नॉर्थ अमेरिका में सबसे पहले यूएसए, तो यूएसए फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री है दुनिया में, ठीक है, area wise after Russia, Canada and the China, ठीक है। पॉपुलेशन बताइएगा कितनी है अमेरिका की। तो फिजिकल फीचर में सबसे पहले अब इसको और डिफाइन करते हैं। तो फिजिकल फीचर्स में it can be divided into three major groups. They are western Cordilleras, ठीक है, central lowlands and the eastern highlands, ठीक है। Western Cordilleras consist of several high and rugged mountain ranges running from the north to the south. अब नॉर्थ टू द साउथ इस तरह से ये चलती है, ठीक है। To its west lies the Cascade range. अभी यहाँ पे क्या है, ये कास्केड रेंज बन जाती है, ठीक है। और इसी के साथ में अगर हम देखें तो हमें रॉकीज़ हमें यहाँ पर मिल जाते हैं, रॉकीज़, ठीक है। यहाँ पे सियारा नवेडा हमें मिल जाते हैं यूएसए में, ठीक है। Close to the Pacific lies the coastal range. तो great basin located between the Sierra Nevada and the Rockies, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर मिलता है। There are several national parks the western Cordilleras. The Yellowstone National Park is of great attraction for the tourist because of its high peaks, canyons, volcanoes, ठीक है, हॉट स्प्रिंग्स एंड गीजर्स। तो इसके लिए काफ़ी फेमस है येलोस्टोन नेशनल पार्क, याद रखिएगा यूएसए में है, ठीक है। Central lowlands drained by the river Mississippi and its tributaries. This region is most fertile in the USA. तो एग्रीकल्चर बड़ी एक्सटेंसिव क्वांटिटी में यहाँ पर होता है, ठीक है। Eastern highlands consist of much eroded old mountains, the Appalachians on the other side of these mountains. So there are narrow and the low plateaus called Piedmont plateau, ठीक है। तो ये यहाँ पर है। फिर climate and natural vegetation. The south eastern part of the country receives fairly good rainfall from the warm moist air coming from the Gulf of Mexico and the Atlantic Ocean. तो नीचे की तरफ से जब भी आपकी वार्म एयर यहाँ पर आएगी तो ऑब्वियसली उसमें क्या होगा, उसमें वाटर होगा, ठीक है, वाटर वेपर्स होंगे, तो जा कर के वो काफ़ी अच्छी उसमें बारिश कर देते हैं, ठीक है। तो सदर्न ईस्टर्न पार्ट काफ़ी अच्छा यहाँ पर इसको रेनफॉल मिल जाता है, ठीक है। The amount of rainfall decreases from south to the north. अब जैसे जैसे ऊपर को जाते रहेंगे वैसे वैसे क्या होगा, साउथ से नॉर्थ की तरफ को रेनफॉल आपका डिक्रीज करता जाएगा, ठीक है, फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है। तो ईस्ट टू वेस्ट को भी ये क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, ठीक है। तो southern part have long and hot summers. तो सदर्न पार्ट इसका जो है वहाँ पर क्या होता है, लॉन्ग एंड हॉट समर्स होते हैं क्योंकि ये ट्रॉपिकल जोन के पास है, ठीक है। Central high central lowlands have the continental type of climate. The rainfall is light, mostly concentrated in the summer. तो समर में ज़्यादातर होता है, लाइट रेनफॉल होता है, कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ का क्लाइमेट है, ठीक है। यानी ओशंस का कोई ज़्यादा मॉडरेटिंग इफेक्ट नहीं रह जाता वहाँ पर, ठीक है। The north western and part receives heavy rainfall throughout the year under the influence of westerlies. तो वेस्टर्लीज हवा जब भी आती है तो ऑब्वियसली उसमें जो मॉइस्चर होता है उस वजह से काफ़ी बारिश होती है। The eastern side rainfall decreases. The Great Basin and Colorado Plateau are the deserts. अब डेजर्ट क्यों होगा, ऑब्वियसली बारिश नहीं होगी तो क्या हो जाएगा, तो वहाँ पर आपका डेजर्ट बन जाएगा, ठीक है। Southern California has a typical Mediterranean type of climate. फिर आता है कनाडा। तो कनाडा में अगर देखें तो कनाडा में आ, सबसे पहले अगर हम देखते हैं तो कनाडा में ये आती है आपकी कैनेडियन शील्ड, ठीक है। ये पूरा एरिया ये सारा इसमें कवर्ड है। ये ग्रेट लेक्स हैं, ठीक है। ये ओटावा रिवर है, ये सेंट लॉरेंस रिवर है, ठीक है। ये क्यूबेक है, ठीक है। ये ओटावा है, ये टोरंटो है, ठीक है। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे ये पूरा इंडस्ट्रियल रीजन इसके साथ में, ठीक है। ये हडसन बे है, इसी के साथ में ये रॉकीज़ माउंटेन रेंज है, ठीक है, कोस्टल रेंज है जो मैंने आपको वेस्टर्न कॉल्डरास के बारे में बताया था, तो ये यही वही रेंज यहाँ तक आती है, ठीक है। ये अलास्का है, ये अलास्का जो कि अमेरिका का पार्ट है। इसी के साथ में बैफिन आइलैंड्स, विक्टोरिया आइलैंड्स, ठीक है, बैंक्स आइलैंड्स, ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड्स, तो ये सभी इसी में आते हैं, ठीक है। ये ग्रीनलैंड है, ठीक है। तो कैनेडियन शील्ड, कैनेडियन शील्ड आपका एक low plateau made of old and the hard rocks इससे बना है। The shield is very largest and the oldest physical features of the Canada, numerous lakes and the swamps, ठीक है। It is rich in metallic minerals, gold, silver, nickel. South and south east of the shields are lowlands of the Great Lakes and the Saint Lawrence River. About sixty percent of population live here. अब सिक्सटी परसेंट ऑफ पॉपुलेशन क्यों यहाँ पर रहती है? क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया काफ़ी है, रिसोर्सेज काफ़ी अच्छे हैं, इसीलिए यहाँ की पॉपुलेशन भी हमें ज़्यादा मिलेगी। तो Saint Lawrence is the most important river of Canada. The plateaus of Labrador Shield, they are extensive of Appalachian mountains, ठीक है। तो ये एक्सटेंसिव मीन्स एपलेशियन माउंटेन्स हैं, तो उन्हीं के ये एक्सटेंसिव हैं, ठीक है। इंटीरियर प्लेन्स, तो इंटीरियर प्लेन्स अगर हम देखते हैं, ठीक है, तो ये इंटीरियर प्लेन्स हैं, So these are the interior plains. तो very important region of the Canada, rich fertile soil यहाँ पे मिल जाएगी, ग्रास लैंड्स यानी प्रेरीज यहाँ पे होते हैं नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है, इसको याद रखिएगा, prairies. Wheat production, cattle are reared, rich in minerals, gold, coal, petroleum, इसमें रिच है काफ़ी, ठीक है। The Cordilleras region, this includes the mountain and the plateaus of the west, rich in forest resources, ठीक है, कॉनिफरस फॉरेस्ट होते हैं जैसा कि हम पहले पढ़ भी चुके हैं, मिनरल्स होते हैं यहाँ पे, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर यहाँ पे काफ़ी है, ठीक है। Agriculture is common occupation in the valleys. तो क्लाइमेट और वेजिटेशंस में विंटर्स काफ़ी लंबी होती हैं, एक्सट्रीमली कोल्ड, काफ़ी जो है वो ठंडी होती हैं। समर्स में क्या होगा, तो समर्स में समर शॉर्ट्स होंगी और ठंडी होंगी, इतनी ज़्यादा गर्मियाँ भी नहीं होती। Temperature is dependent not only upon the distance from the equator but also on the topographical features. Topographical means कहीं पे कुछ प्लेन जगह है, ठीक है, कहीं पे आपके माउंटेन्स हैं, ठीक है, तो उस हिसाब से हवा जो है वो बहती रहती है और पूरा जो आपका वेदर फिनोमिना उसको चेंज करती रहती है, ठीक है। Cold winds from the north blow in the winter, ठीक है। अब ऑब्वियसली क्या होगा, पोलर रीजन से जो हवा आपकी चलेगी हाई प्रेशर से, तो वो क्या होगी, ठंडी हवा होगी, ठीक है। तो ठंडी होगी तो ऑब्वियसली जहाँ जहाँ वो हवा जाएगी वहाँ का जो लोकल जो वेदर है उसको वो क्या कर देगी, उसको इन्फ्लुएंस करेगी, यानी उसको वो चेंज करेगी, ठीक है। तो western Canada has a relatively milder climate compare to the eastern part. Warm currents in the western and the south eastern parts bring good rainfall in these regions. These currents also increase the temperature in these areas. तो ओशन करंट्स काफ़ी हेल्प करते हैं इसमें, ठीक है, जो कि वार्म है। टुंद्रा, टाइगा एंड प्रेरीज। तो प्रेरीज मैंने बताया है कि यहाँ पर इम्पॉर्टेंट एक तरह का ग्रासलैंड्स होते हैं, तो टुंद्रा भी है, टुंद्रा, टाइगा, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट वेजिटेशन बेल्ट्स हैं। The northern treeless zone is called tundra, ठीक है, जो ट्रीलेस जोन है नदर्न का सबसे पहले यहाँ पर इसको क्या बोलेंगे, टुंड्रा, ठीक है। To the south of the tundra lies a vast region of coniferous forest known as taiga taiga. तो इसके बाद यहाँ पर ये कॉनिफरस फॉरेस्ट हमें मिल जाते हैं जिसको क्या बोलते हैं, टाइगा, ठीक है, टाइगा, ठीक है। The grasslands of prairies extend from the Lake Superior to the foothills of the Rockies. तो ये तो आपकी लेक सुपीरियर से चलते हुए कहाँ, रॉकीज़ की जो फुट हिल्स है वहाँ तक आपको प्रेरीज ग्रासलैंड्स आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपकी डेयरी फार्मिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो एग्रीकल्चर में Canada is one of the leading exporters of wheat in the world market, ठीक है। दुनिया में जो वीट का जो प्रोडक्शन है और ये जो एक्सपोर्ट करते हैं तो कनाडा से बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि ये वहाँ की चीफ क्रॉप, ठीक है। Nova Scotia is noted for its large orchards of apples, ठीक है। Dairy and the meat production are prominent near Rockies. तो Saint Lawrence Valley around the Great Lakes mainly dairy cattle are reared.
फिर है forestry. A large part of Canada is covered with coniferous forest. Pulp, paper are the most important forest products. ठीक है, lumbering is one of the most important occupation of the people of Canada. People who work in the forest fell trees, help in uh, logging, splitting and hauling lumber. ठीक है, तो these forest activities are collectively known as lumbering. Mining, तो माइनिंग भी काफ़ी होगी क्योंकि यहाँ पर मिनरल्स काफ़ी हैं, निकल, पोटाश, यूरेनियम, ठीक है, तो silver, gypsum, sulphur, copper, titanium, platinum, silver, gold, iron ore, तो ये काफ़ी यहाँ पर मिल जाता है। ठीक है, तो Niagara Falls in an important source of water power for the both Canada and the United States. Industries, most of industries are highly mechanized. ठीक है, एग्रीकल्चर हो या फिर आपका इंडस्ट्रियल सेक्टर हो, तो ये सभी जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा अगर देखें कैपिटल इंटेंसिव हैं और इंडस्ट्रियलाइज्ड हैं। The region around Great Lakes are highly industrialized. There is a heavy concentration of industries like automobiles, ठीक है, automobiles industries, electrical goods and iron and steel plants in Ontario. फिर आता है नेक्स्ट Europe के बारे में, तो ये चैप्टर टेन है। तो Europe जो है वो एक बहुत छोटा कॉन्टिनेंट है। It is separated by Asia by the Ural mountains, ठीक है, द कॉकस माउंटेन्स, ठीक है, कॉकस, ये कॉकस हो गया, ये यूराल्स हो गया, एंड द कैस्पियन सी, इधर है कैस्पियन सी, एंड uh, बाकी जो बहुत सारे पेनिनसुला और दो आइलैंड्स हैं इससे बना हुआ है। ठीक है, तो many of the bays and the sea surrounding this continent are shallow. तो ऑब्वियसली अगर शैलो हैं तो यहाँ पे बहुत बेस्ट फिशिंग जोन्स दुनिया के हैं। ठीक है, तो fishing is a very prominent economic activity in Europe. Okay, so first is the physical features. तो फिजिकल फीचर्स में अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले आइए मैप देख लेते हैं हम Europe का। तो Europe का जो मैप है तो सबसे पहले ये यूराल माउंटेन्स है, ठीक है, ये आ गया यूराल माउंटेन्स। तो इसके बाद यहाँ पर आपका आ जाता है, ये आ गया कैस्पियन सी, ये आ गया आपका कॉकस माउंटेन्स, ठीक है, माउंट एल्ब्रस यहाँ पर आपको मिल जाएगी, माउंट एल्ब्रस, फिर ब्लैक सी, ठीक है, ये बाल्कन्स है, कार्पेथियन माउंटेन्स, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पे पिरेनीज यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है जो कि अलग करती है अफ्रीका एंड यहाँ पर आपका स्पेन, ठीक है, इससे अलग कर देगी, ठीक है, Europe से। ये ब्रिटिश आइसल्स हैं, ब्रिटिश आइसल्स, ठीक है। तो ये किजोलन माउंटेन्स हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में, ठीक है। तो this is all about European plains, ठीक है, ग्रेट यूरोपियन प्लेन्स। एग्रीकल्चर बहुत होता है यहाँ भी, ठीक है। तो ये बहुत सारी यहाँ पे आपको रिवर्स देखने को मिल जाएंगी, रिवर डेनिस्टर, रिवर ठीक है, डवीना, तो इस तरह की रिवर बॉल्गा, ये इंपॉर्टेंट है। ये राइन रिवर यहाँ पर आपको मिलेगी, ठीक है, राइन रिवर, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रिवर दानूबे, ये भी इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए फिजिकल फीचर्स के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो फिजिकल फीचर है अगर हम देखें तो नॉर्थ वेस्टर्न हाईलैंड्स हैं, ठीक है। In the far north there is a region of highlands. It extends from Finland through Sweden, Norway and the British Isles to islands, ठीक है, Iceland. The northern part of this highland is called the Fenno Scandinavian shield, ठीक है। Oldest exposed rocks in Europe where glaciers have scraped off the sedimentary rocks. जब भी कोई ग्लेशियर आपका बनता है तो वो धीरे धीरे जब मूव करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, तो जब ग्लेशियर आएगा तो वो नीचे क्या करता है, नीचे से वो जो और जो रॉक्स होती हैं तो वहाँ से जो वो क्या कर देता है, उसको इरोड करता है धीरे धीरे, ठीक है, तो स्कार्प ऑफ कर देगा सेडिमेंट्री रॉक्स को। तो this area is rich in metallic minerals such as iron and the copper, तो इस एरिया मिलता है, but is almost without fossil fuels, ठीक है। The western edge of the shield is buckled into mountains, ठीक है, तो माउंटेन्स यहाँ पर काफ़ी बकल्ड में हैं, ठीक है, वेस्टर्न एज में। Along the Norwegian coast they reach into Atlantic Ocean creating fjords, ठीक है। फिर आता है North European plains. It extends from the Urals in the east to the Atlantic coast in the west. Its westward extension may be seen in the British Isles. It has long been an important farming area. In some cases, hills have been eroded into basins such as London, ठीक है, uh, and Paris Basin. The plain is drained by large navigable rivers. Uh, some important rivers like Seine, Rhine, Danube, uh, Dnieper, Don, Volga, etc. So these are some of the important rivers of the Europe. Okay, and uh, some of the important minerals like coal, oil, natural gas extended to the North Sea. तो इस तरफ ये काफ़ी एक्सटेंडेड uh, हैं और ये मिलते हैं। फिर आता है सेंट्रल अपलैंड्स। तो सेंट्रल अपलैंड्स में आप variety of mountains and the plateaus make up the central uplands, ठीक है। The Meseta in the Spain and the Portugal, ठीक है, पुर्तगाल में मिलता है। द मैसिफ सेंट्रल, ठीक है, and Jura mountains in the France. तो ये क्या है, सेंट्रल अपलैंड्स हैं, ठीक है। Black forest in the Germany, और then the several ranges in the Czech Republic and the Slovak Republics are parts of this region. Slovak means Slovenia, is Estonia, Latvia, Lithuania, so these some of the Slovak republics, ठीक है। Then the Alpine system. Alpine in the south there is a chain of mountains is similar to the Atlas and the Rockies. तो एटलस एंड रॉकीज की जो एज है उस तरह की सिमिलर एज के हमें यहाँ पर एक चेन मिलती है माउंटेन्स के। Most important mountain system is Alps, ठीक है।
कमेंट बॉक्स में बताइएगा फ्रांस के किस सम्राट ने एल्प्स को पार किया था, ठीक है। फिर Mont Blanc is the highest peak of the Alps, ठीक है। Other important mountain ranges are Pyrenees, ठीक है, Carpathians and the Caucasus mountain ranges. So the these are the some of the important mountain ranges and the alpine system, ठीक है। The highest peak of the Europe is the Mount Elbrus. So this is important information that Mount Elbrus is the highest peak which is in the Caucasus mountain range. Okay, so these are generally fold mountains. So climate and the vegetation. Climate in Europe is described as mild. Several factors like relief, ठीक है, proximity to the sea, ठीक है। रिलीफ मीन्स कहीं पे आपको माउंटेन्स मिल जाएंगे, फिर थोड़ा प्लेन एरिया मिल जाएगा, फिर आपको सेंट्रल हाईलैंड्स मिल जाएंगे, अल्पाइन सिस्टम मिल जाएगा। साथ में अगर आप देखते हैं थोड़ा रिलीफ को भी, तो इधर आपको ओशंस देखने को मिल रहे हैं, छोटे छोटे सीज देखने को मिल रहे हैं, वाटर बॉडीज़ हैं, तो ये आपका आ गया रिलीफ फीचर में, ठीक है। तो वैसे ही the westerlies in the North Atlantic drift, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट आपका एक तरह का ओशन करंट है, influence the climate of Europe and make it mild. Europe lies in the region of the westerlies, the warm waters of the North Atlantic drift, the seas along western Europe ice free, ठीक है, तो आइस फ्री इसको ये कर देता है, ठीक है। In the winters fog fogs are common. This type of climate is typically maritime and is known as the Western European type, ठीक है, तो फॉग्स यहाँ पे जनरली रहती है। The area north of Arctic Circle has an extremely cold climate. Obviously क्योंकि वहाँ पर आप देखें तो सूरज की रोशनी भी कम आती है, तो जैसा मैंने बताया कि पोलर रीजन्स में आपको सबसे ज़्यादा ठंड या जो फ्रिजिड जोन जिसको कहा जाता है, तो वो आ गया आर्कटिक सर्कल। तो प्रेसिपिटेशन वहाँ पर बहुत ही स्कैंटी है या mostly in the form of snow मिलेगी, ठीक है। In the northern part beyond the Arctic Circle the vegetation is of tundra type, ठीक है, consisting of lichens, moss and a few stunted trees, ठीक है। South of tundra lies the taiga. Taiga में कॉनिफरस फॉरेस्ट आपको मिल जाएंगे। South of this belt lies the belt of mixed forest, ठीक है। In the south east part of Europe there is an extensive grassland called the steppes. Prairies कहाँ हैं, स्टेपीज कहाँ हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो स्टेपीज कहाँ हैं, Europe में, ठीक है। फिर आता है Europe का रिसोर्सेज एंड their utilisation. तो सबसे पहले अगर हम देखें तो सॉइल में Bulgaria in the eastern part and the Netherland and the Belgium in the western part of Europe are known for vegetables. तो कौन कौन? Netherland, Belgium and the Bulgaria, ठीक है। तो food processing and the agro based industries यहाँ पे हमें मिलेंगी, ठीक है, फिर rearing animals, cool and the moist climate has favoured luxuriant growth of grass, especially in the central part of Europe. So countries around North Sea are famous for the dairy industry, example for example Denmark. ठीक है, या poultry, poultry farming is very common here. ठीक है, सो मिनरल रिसोर्सेज, कोल आ गया, आयरन आ गया, पेट्रोलियम आ गया, नेचुरल गैस आ गया, are important mineral resources of Europe. Coal is found in the Great Britain and the mainland of Europe in the region from the north eastern France to the Poland. ठीक है, petroleum और the minerals oil is found in the regions of sedimentary rocks in a few areas. Important oil fields North Sea, Romania, Georgia, Armenia, Azerbaijan and Russia. So these are some of the important uh, regions of uh, sedimentary rocks which uh, have uh, petroleum and mineral oil. ठीक है, so oil, iron ore is uh, found in France, Ukraine, Azerbaijan, Sweden, United Kingdom, Germany, Russia and the Spain. Okay, so water resources, fishing is very important complex operation. Dogger Bank and Great Fisher Bank are important fishing grounds. ठीक है, Dogger Bank and Great Fisher Bank. Norway has very advanced and well equipped vessels for deep fishing. Technology also transfer to India. तो India को भी इन्होंने ये टेक्नोलॉजी दी है। ठीक है, hydro power in the mountainous areas like Spain, France, Switzerland, Norway, Sweden यहाँ भी होती है। The Netherlands present an excellent example of managing its water resources. Then the population, Europe is the most densely populated continent of the world. Yeah, the plains of Europe have a very fairly density of population high, क्योंकि ऑब्वियसली अगर फर्टाइल लैंड होगी तो ऑब्वियसली एग्रीकल्चर अच्छा होगा, है ना, हर तरह के रिसोर्सेज होंगे अवेलेबल, तो ऑब्वियसली वहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा होती है। जैसे हमारे अगर आप प्लेन्स देखेंगे, इंडस के प्लेन्स देखते हैं या ब्रह्मपुत्रा के प्लेन्स देखते हैं, फिर आप गंगा के मैदान अगर देखते हैं, ठीक है, तो great northern plains of India भी उनको कहा जाता है। तो वहाँ भी मैक्सिमम ज़बरदस्त एक high level of density of population हमें उस एरिया में मिलती है, जैसे कि यहाँ पर Europe में है। ठीक है, transport and communication, Europe has a well developed network of all means of transport and communication systems. ठीक है, rivers, canals provide easy and cheap means of transport for the moving bulky and the heavy cargo. ठीक है, the Rhine is the busiest inland waterway of Europe. ठीक है, तो थेम्स नदी, Danube, Volga are other important waterways.
फिर अगर हम यहाँ पर थोड़ी नज़र डालते हैं तो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर देखते हैं, तो terminologies of the British Isles. तो ब्रिटिश आइसल्स में जो हमें टर्मिनो टर्मिनोलॉजी हमें मिलती है, तो आप देखेंगे कि ये इस पूरा जो हमारा जो आइलैंड रीजन है यहाँ का, तो इसी को हमने क्या कह दिया, इसको हमने कह दिया ब्रिटिश आइसल्स, ठीक है। तो ब्रिटिश आइसल्स में सबसे पहले अगर हम ग्रेट ब्रिटेन की बात करते हैं तो उसमें एक स्कॉटलैंड आता है, ठीक है, वेल्स आ गया और आपका इंग्लैंड आ गया। तो इससे क्या बन गया, ग्रेट ब्रिटेन। अगर हम यूनाइटेड किंगडम की बात करते हैं तो Scotland plus England plus Wales plus Northern Ireland, ठीक है। तो नॉर्दर्न आयरलैंड को मिला करके हमारा बन जाता है यूनाइटेड यानी यूके, ठीक है। तो इसी के बाद अगर हम बात करते हैं ब्रिटिश आइसल्स, ब्रिटिश आइसल्स सब कुछ, ठीक है, उसमें आपका स्कॉटलैंड भी आ गया, इंग्लैंड भी आ गया, आपका वेल्स भी आ गया, नॉर्दर्न आयरलैंड भी आ गया और आपका रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड भी आ गया, ठीक है। लेकिन अगर सिर्फ हम आयरलैंड की बात करें तो उसमें Republic of Ireland plus Northern Ireland ही आता है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ग्रेट ब्रिटेन क्या है, ब्रिटिश आइसल्स क्या है, यूके क्या है, ठीक है, और आयरलैंड क्या है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है एग्जाम में, तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। बाकी थोड़ा मैप में देख लेते हैं हम फ्रांस, ठीक है, ये रहा फ्रांस आपका, तो ये रहे मैसिफ सेंट्रल, ठीक है, ये रहे आपके जूरा माउंटेन्स, ठीक है, ये रहे आपके एल्प्स, ठीक है। इसी के साथ में ये इधर आपका जर्मनी है, जर्मनी की सिटी लग्जमबर्ग, ठीक है, ये आपका बेल्जियम है, ब्रुसेल्स। यहाँ मुझे बताइएगा ऐसी कौन सी एक बहुत बड़ी संस्था, एक इंस्टीट्यूशन है जिसका यहाँ ब्रुसेल्स में हेडक्वार्टर है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो उसके बाद ये स्ट्रेट ऑफ डोवर है, ये इंग्लिश चैनल है। इसके साथ में ये भी बताइएगा India का पहला आ, कौन थे पर्सन जिन्होंने इंग्लिश चैनल को पार किया था, ठीक है। तो इसी के साथ में ये रहा आपका लॉरे वैली, ठीक है, ये पिनरीज हैं माउंटेन्स, ठीक है, तो ये यहाँ पर आ गया। उसके बाद ये जर्मनी है, तो जर्मनी में सबसे इम्पॉर्टेंट ये रही आपकी राइन रिवर, ठीक है, राइन नदी, ब्लैक फॉरेस्ट ऑफ जर्मनी, ठीक है, Bohemian forest. So these are some of the important points to remember.
Okay, so Rhine river. So सबसे पहले बात करते हैं यूनाइटेड किंगडम। तो Great Britain consisting of England, Wales, Scotland and Ireland, ठीक है, divided into Northern Ireland and Irish Republic, ठीक है। Irish Republic is independent, Northern Ireland and Great Britain are under one crown, ठीक है। वन क्राउन मीन्स एक ही राजतंत्र के अंदर ये आते हैं, Northern Ireland and Great Britain. Together they are called United Kingdom. दोनों को मिलाकर के इनको क्या कहा जाता है? United Kingdom. UK occupies the major portion of British Isles. It is surrounded by seas on all sides. It is separated from the mainland of Europe by the English Channel. Relief and the climate. Undulating plains, ठीक है, low hills, dissected plateaus, very long indented coastline. It has favored development of excellent harbor, ठीक है। तो the westerlies uh, makes uh, make the westerlies make winters warm, ठीक है, summers cool, most of the time it is cloudy and the foggy, ठीक है। तो यहाँ पर बादल और धुंध जो है वो मोस्ट ऑफ जो यूनाइटेड किंगडम है वो रहती है, ठीक है। Less than ten percent of area under forest, तो दस परसेंट हिस्सा ही यूके का किस में है? फॉरेस्ट में है, ठीक है। Nearly half of its land under meadows and pastures, ठीक है, तो मीडोज और पास्चर्स में है हाफ ऑफ इट्स लैंड। बाकी the country is known for its beef and dairy industry as well as quality wool. Farmers mostly practice mixed farming, तो मिक्स्ड फार्मिंग्स करते हैं। The country has developed its fishing industry tremendously. Some coal deposits are found in North Sea, huge deposits of oil, natural gas, wide variety of industries, तो ये भी यहाँ पर काफ़ी है। इसी के साथ में दुनिया का सबसे पहला जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो मैनचेस्टर से स्टार्ट हुआ था, ठीक है, जो कि यूनाइटेड किंगडम ने ही किया था, ठीक है, तो ये इन रिसोर्सेज की बदौलत ही हुआ था, कोल डिपॉजिट्स वगैरह से। फिर है जर्मनी। तो जर्मनी अगर हम फिजिकल फीचर्स की बात करें तो द नॉर्थ जर्मन प्लेन, ठीक है, part of the great European plains covered by the thick mantle of glacial clay and sands. These deposits have been left behind by the ice sheets, ठीक है। The southern highlands and the mountains, plateaus, hills, valleys, mountains, the general slope from the Alps, ठीक है, low and the warm worn down uplands are found in the central part. They are deeply eroded by the rivers flowing through them. The region extends from the Black Forest, a low tableland in the west, to the Bohemian Forest to the east, ठीक है। तो ब्लैक फॉरेस्ट से लेकर के यहाँ पर जो बोहेमियन फॉरेस्ट है तो यहाँ तक ये पूरा फैला हुआ है, ठीक है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ को।
फिर to the south lie rugged highlands of the Bavarian Alps, ठीक है। To the west famous Rhine valley, a wide rift valley, ठीक है, जहाँ पर आपकी हिटलर ने दोबारा से पूरा अपना आर्मी को स्ट्रेंथन किया था, ठीक है। तो क्लाइमेट तो टेम्परेट क्लाइमेट है, ठीक है। Coastal area joins enjoys maritime climate, ठीक है। Land uses and economic development, coniferous forest है यहाँ पर ज़्यादा, rich in coal, iron, lead, copper, potash, salt, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग हब भी है जर्मनी दुनिया का, ठीक है। The Ruhr is the biggest and the richest coal producing area of the Europe, this is an important point, ठीक है। So other important coal fields are Saar and the Saxony. तो Ruhr is a small right bank tributary of the Rhine, heart of the industrial Europe, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। Iron ore is found mainly in the areas of Nuremberg in the Bavaria, southeast of Hanover, south of the Ruhr. Highly finished goods such as optical glass, cameras, specialized scientific instruments and the chemicals are produced in the Saxony region. Rhine Valley fertile soil is known for its fruits and the vegetables grown on, grown on it. ठीक है, the Kiel Canal connects the North Sea and the Baltic Sea, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसी के साथ में यहाँ पर आप आइलैंड आइसलैंड देखिए, United Kingdom, Ireland, Norway, Sweden, Finland, Scandinavian countries, ठीक है, Lithuania, Latvia, Estonia, Belarus, Ukraine, Romania, Bulgaria, इन सब की जो जो कैपिटल्स है वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएँ, ठीक है। ये रहा आपका होमवर्क। सो नेक्स्ट है रशिया। तो रशिया, अब इसको ऐसी कंट्री माना जाता है कि ये दो कॉन्टिनेंट्स में है, ठीक है। अगर हम बात करें यूराल माउंटेन्स तो ये सेपरेट करते हैं इसको, ठीक है। जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है रशिया की वो आपको मैक्सिमम मिलेगी इसी रीजन में, ठीक है। अब इसी में ये इसकी कैपिटल आ गई मॉस्को, तो ये आ गए आपके यूरोपियन प्लेन्स, ठीक है। यहाँ पे ये आपका ब्लैक सी और ये रहा कैस्पियन सी, ठीक है। तो ये रहे आपके कॉकस माउंटेन्स। तो इसी के साथ में अगर यहाँ देखें तो सेंट्रल साइबेरियन प्लेटो, ये पूरा साइबेरिया का रीजन है। इसी के साथ में यहाँ पर मंगोलिया है, मंगोलिया जो कि एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। ये लेक बाइकाल है जो दुनिया की सबसे डीपेस्ट लेक है, ठीक है, डीपेस्ट लेक। फिर है आपके इसी के साथ में अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको बेस्ट साइबेरियन प्लेन्स यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। यूराल माउंटेन्स यहाँ पे कवर हो जाते हैं, तो रिवर लेना रिवर आपको यहाँ मिल जाएगी, ठीक है। तो ये सारा था आपका रशिया के बारे में। तो ये रहा आपका कामचाटका पेनिनसुला, इसी के साथ में सी ऑफ वॉस्टॉक, ये आपका आ जाते हैं जापानीज आइलैंड्स, ठीक है। तो ये आपके सैकलिन आइलैंड्स हैं, ठीक है। तो इधर ये कामचाटका पेनिनसुला, ये आपका चुक्सी सी आ गया, ठीक है।
तो ये है रशिया के बारे में। तो चलिए, Russia biggest country in the world, ठीक है, एरिया वाइज दुनिया की सबसे बड़ी कंट्री है, ठीक है। Asiatic Russia is very cold क्योंकि ये साइबेरिया में है मेनली, ठीक है, साइबेरिया। और फिजिकल फीचर्स में the plains of European Russia, तो मोस्ट एक्सटेंसिव प्लेन्स हैं दुनिया में। और सेंट्रल यूरोपियन प्लेन्स भी हैं, इसका पार्ट है। Fertile plains drained by the various river like Volga, ठीक है, Volga is the most important river that drains into the Caspian Sea. West Siberian plain situated, ये जस्ट आपके यूराल माउंटेन से इधर है, ठीक है, वेस्ट साइबेरियन प्लेन्स। तो situated between the Urals on the west and the river Yenisei on the east, the West Siberian plains are the low land sloping gentle towards the Arctic Ocean in the north. Central Siberian plateaus lying between the river uh, Yenisei on the east and uh, there is a plateau called Central Siberian Plateau. ठीक है, तो mountain and the uplands, the mountain south में भी हैं तो आपके ईस्ट में भी हैं, जो मोस्टली आपके क्या हैं, यंग एंड फोल्ड माउंटेन्स हैं, ठीक है। तो इस रीजन में आपके अर्थक्विक्स और वॉल्केनिक एक्टिविटी भी होती है। कामचाटका पेनिनसुला यहाँ पर है, ठीक है, जो कि मैंने आपको दिखाया मैप में। तो Caucasus mountain run between the Black Sea and the Caspian Sea, ठीक है, एक तरफ ब्लैक सी है, दूसरी तरफ कैस्पियन सी है, उसके बीच में जो एरिया है वो पूरा आपका कॉकस माउंटेन्स का है, ठीक है, साउथ वेस्ट पार्ट में। So the Mount Elbrus is the highest peak of Russia, ठीक है, Mount Elbrus. Then the climate and the vegetation, great size and the great distance of large area from the sea. There are several climate region in the Russia. और यहाँ पे तो ग्यारह टाइम जोन भी हैं, क्योंकि इतनी बड़ी कंट्री है एरिया वाइज, तो ऑब्वियसली कितने हैं, ग्यारह टाइम जोन। तो वैसे ही अलग अलग जगह पे क्या होगा आपका, कहीं पे कॉन्टिनेंटल टाइप का क्लाइमेट होगा, कहीं पे मेडिटेरेनियन टाइप का क्लाइमेट होगा, ठीक है, तो अलग अलग तरह का क्लाइमेट है, उसके रिलीफ के डिपेंड करता है, ठीक है। The interior part of Russia has a continental type of climate which is a very high annual range of temperature. Snowfall is very common all over the country. The heaviest rainfall occur in the Caucasus Mountains, ठीक है। North east north northern most belt has a tundra vegetation. It is followed by the taiga, taiga coniferous, ठीक है, then the mixed deciduous steppes and the uh, the mountain vegetation, ठीक है। Resources and their utilization, rich in different kinds of natural resources. Agriculture, very fertile percentage of total land area is under cultivation. Growing season is very short and hence one crop may be grown in a year, ठीक है। Wheat is grown uh, in the fertile soil of the steppes.
The whole of Siberia is unsuitable for cultivation, ठीक है, एक्सट्रीम कोल्डनेस होती है यहाँ पर। Then the animal rearing and the forestry, less than one fifth of the total area is under pasture and the meadows, ठीक है, स्टेपीज मोस्टली होते हैं। The most of forest cover is in Siberia, in the Far East, in Russia, ठीक है। मिनरल्स में आप large deposits of mineral power, ठीक है, minerals and power. Iron ore is found in Ural mountains, ठीक है, Kerch peninsula, Siberia, huge deposits of iron, magnesium, bauxite. Coal is the most important power resource of Russia. It is found in the Kuznetsk basin, ठीक है, Kuznetsk basin, eastern Siberia, Urals and sub Moscow basin. Petroleum, natural gas भी यहाँ पर हमें एक इम्पॉर्टेंट सोर्स यहाँ पे मिल जाता है रशिया में। तो इम्पॉर्टेंट जो इसकी ऑयल फील्ड्स हैं जो कि यूराल्स माउंटेन्स में, Volga, Azov Black Sea area, ठीक है, तो यहाँ वेस्ट साइबेरिया यहाँ पे मिल जाती है। आयरन स्टील इंडस्ट्रीज ज़्यादातर डोमिनेट करती हैं रशिया में, ठीक है, इंडस्ट्रियल सेक्टर में। One of the largest producers of iron and steel industries in the world. Chief industrial regions are around Moscow, Saint Petersburg, ये दो बहुत बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं यहाँ की, ठीक है। सेंट पीटर्सबर्ग वैसे ही इनकी बड़ी हिस्टोरिकल सिटी है सेंट पीटर्सबर्ग, और southern Urals and the west Siberia. Then transport, the Trans Siberian railway is the longest railway in the world. Moscow is the port of five seas, Caspian, ठीक है, Black, the Baltic and the lake and the Arctic Ocean through the White Sea, ठीक है। Most of the rivers are interconnected by canals, तो इंटरकनेक्टेड वाटरवेज यहाँ पर काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। इसी के साथ में इस NCERT Class-7th को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो दो तीन बार अगर आप इस वीडियोस को देखेंगे तो आपको अच्छी तरह से ये समझ आएगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे एट्थ के बारे में, ठीक है, next video. So thanks for watching. तो अगर किसी भी काम, अगर ये वीडियो आपके हेल्पफुल हो तो आप इसको औरों के साथ भी शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ कर सकते हैं और स्टूडेंट्स के साथ कर सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा, अगर कोई सजेशंस हो तो उसके बारे में भी आप हमें ज़रूर बताएं। Thank you.